Good Pharmacy Practice अगर एग्ज़ाम में आ जाए तो आप क्या इसका आंसर देंगे, क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है। तो हम लोग पहले ये समझ लेते हैं कि Good Pharmacy Practice में जो जो एलिमेंट होते हैं, जहाँ पर आपको चार एलिमेंट एग्ज़ाम में लिखने हैं, तो आप किस तरह से इसे लिखेंगे। इसका पहला पॉइंट ये बताया जा रहा है कि Good Pharmacy Practice में ऐसी एक्टिविटी जुड़ी रहती है जो कि गुड हेल्थ को प्रमोट करता है, साथ ही साथ बीमार हेल्थ के बचाव में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और साथ ही साथ ऐसे हेल्थ ऑब्जेक्टिव को अचीव करने में मदद करता है जो कि इंसान को बेहतर लाइफ जीने में मदद करते हैं। Good Pharmacy Practice ऐसे काम से संबंध रखता है जो दवाइयों के इस्तेमाल और उसकी सप्लाई से जुड़ा रहता है। इसके साथ साथ इसमें वैसे भी काम होते हैं जो दवाइयों के एडमिनिस्ट्रेशन और बीमारियों के ट्रीटमेंट से जुड़े रहते हैं। ये सारे काम या तो किसी फार्मेसी या फिर किसी इंस्टीट्यूशन या फिर होम केयर सेटिंग से संबंध रखते हैं, यानी कि ये तीनों रूपों में किसी भी मेडिसिन को मरीज को उपयोगी लायक देने के लिए अवेलेबल करवाते हैं। Good Pharmacy Practice में फार्मासिस्ट के द्वारा मरीज को सेल्फ केयर यानी अपनी देखभाल कैसे करनी है, इसके साथ साथ एडवाइस दी जाती है, साथ ही साथ अप्रोप्रिएट दवाइयों को रखने के स्थान और इसके साथ साथ मेडिसिन की सप्लाई, उसके कुछ ट्रीटमेंट और अलाइनमेंट जिसमें सिम्टम ऑफ डिसीज़ आ जाती है, यानी किस तरह के सिम्टम आ जाते हैं किसी भी बीमारी को लेकर के, इन सारी बातों को एडवाइस के माध्यम से या फिर पेशेंट काउंसलिंग के माध्यम से बताई जाती है, ताकि मरीज दवाइयों का अधिकतम उपयोग ले सके और वो अपने द्वारा खर्च किए गए पैसे से सही इलाज के रूप में दवाइयाँ उसके पास पहुँच सके और उससे उसको अधिक फ़ायदा मिल सके। इसके साथ साथ फार्मासिस्ट को Good Pharmacy Practice में मरीज को ये भी समझाना है कि जो दवाइयाँ उसे प्रिस्क्राइब की गई हैं, अगर वो समझना चाहता है तो वो आपके द्वारा अच्छी तरह से समझे, क्योंकि अगर वो दूसरे तरीक़ों से दवाइयों के बारे में सीखेगा तो वो उसके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। इसके अलावा अगर मरीज़ चाहता है कि कौन सी दवाई का इस्तेमाल किस रूप में हो रहा है तो वो भी आपको मरीज़ को बताना होगा, क्योंकि Good Pharmacy Practice में मरीज़ को दवाइयों के बारे में जानना उसका अधिकार है और मरीज़ को दवाइयों के बारे में बताना एक फार्मासिस्ट का कर्तव्य है।
ये चार इम्पोर्टेंट पॉइंट के अलावा पांचवा पॉइंट भी है जो Good Pharmacy Practice में आ सकती है और कुछ अच्छे फार्मासिस्ट इन पांचवें पॉइंट को भी मरीज को अच्छी तरह से बताते हैं और अपने कर्तव्य का निर्वहन करते हैं कि कैसे एक अच्छा हेल्थ केयर प्रोफेशनल बन सके फार्मेसी के फील्ड में। तो इसमें पांचवा नंबर पॉइंट में जो पहला बात यह है कि जितने भी हेल्थ केयर प्रोफेशनल हैं उनके साथ वो मिल करके मीटिंग करते हैं, साथ ही साथ पॉपुलेशन लेवल को किस तरह से कंट्रोल किया जाए और साथ ही साथ दवाइयों का मिसयूज़ बंद हो, दवाइयों का एब्यूज़मेंट बंद हो। इसके अलावा वो ये भी ध्यान में रखते हैं कि जो मेडिसिन में बनाने वाली मटेरियल है उसका प्रमोशन जो है सही तरीके से हो और साथ ही साथ उस मटेरियल से हेल्थ पर कोई साइड इफ़ेक्ट ना पड़े। इसके अलावा जो फार्मासिस्ट होते हैं Good Pharmacy Practice में अच्छे हेल्थ और अच्छे मेडिसिन के इवैल्यूएशन के लिए हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट योगदान देने के लिए आगे रहते हैं। इसके अलावा अगर कोई क्लिनिकल ट्रायल्स हो रहा है किसी बीमारी में दवा को लेकर के, तो उस उसमें भी वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। उस उन उस प्रैक्टिकल में या उस एक्सपेरिमेंट में उनका इन्वॉल्वमेंट वो देते हैं ताकि समाज को दवाइयों के माध्यम से जो सेवा दी जा रही है वो सही तरीके से हो और उसका कम से कम साइड इफ़ेक्ट मरीज को हो सके।